हेलो दोस्तों, welcome to Doorstep Education Point. उम्मीद है आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। सो दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं आप aps Army Public School की जो वैकेंसीज आई थी पीजीटी, टीजीटी और पीआरटी के लिए, आप उसके लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं। सो मैं आपको स्टार्टिंग से बताऊंगा। सबसे पहले आप गूगल में जाएंगे, आप फोन से भी जो जो मैं आपको प्रोसीजर बताऊंगा आप फोन से भी कर सकते हैं। तो आपने सर्च करना है aps, A P S। aps search करने के बाद आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको एक फर्स्ट ये आपको दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ पर आपने क्या करना है, यहाँ पर आपको एक लॉगिन, रजिस्ट्रेशन और न्यू यूजर का आपको एक बटन दिखाई दे रहा होगा। तो आपने क्या करना है, न्यू यूजर करना है आपने, ठीक है। तो आप यहाँ पर न्यू यूजर पर क्लिक करेंगे। न्यू यूजर पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर बहुत ही लंबी चौड़ी सी इंस्ट्रक्शन मिल जाएगी, जिसको मैंने ऑलरेडी ही एक्सप्लेन किया हुआ है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उसको जरूर से देख लें। सो दोस्तों, अगर आप इसको सारी बातों को पढ़ लेंगे, यहाँ पर आपको सिलेबस के बारे में बताया हुआ है, आप कैसे इस टेस्ट को पास कर सकते हैं और यहाँ पर फीस वगैरह इन सभी चीज़ों के बारे में बताया हुआ है और यहाँ पर सेंटर कि आपके एग्जाम कहाँ कहाँ हो सकते हैं, इन सभी बातों के बारे में यहाँ पर बताया हुआ है। तब चलते हैं और यहाँ पर प्रोसीड पर हम क्लिक कर देंगे। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको फिर से एक बहुत सारी बातें बताई हुई हैं कि आप इसको कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं आपको एक बार वैसे बता देता हूँ कि आपके पास जब इसको आप अप्लाई करना करने वाले हों तो आपके पास एक इंटरनेट कनेक्शन बहुत ही अच्छे वाला होना चाहिए। अच्छे वाला मतलब कि कोई इंटरप्शन ना हो बीच में। और इसके बाद आप जो भी मार्क्स यहाँ पर एंटर करने वाले हैं उसकी आपने कम से कम स्कैनिंग करके रखी हो, जैसे कि आपके सिग्नेचर हैं और आपके जो फोटोग्राफ्स हैं तो उनकी क्या होनी चाहिए, उनकी जैसे कि यहाँ पर 60 के बी इन्होंने 60 के बी की आपकी जो फोटोग्राफ है किसकी, आपकी खुद की, वो होनी चाहिए। और आपकी जो सिग्नेचर की फोटोग्राफ्स हैं वो कम से कम 30 के बी की यहाँ पर होनी चाहिए। आपके पास एक ईमेल आईडी होनी चाहिए जो कि लगभग छः महीने से चल रही हो और यहाँ पर आपके पास एक चलता हुआ नंबर होना चाहिए। और यहाँ पर आपके पास एक ये भी बात बताई हुई है कि आप अगर पेमेंट ऑनलाइन करना चाहते हैं तो आपके पास credit card, debit card, net banking कुछ भी आपके पास होना चाहिए। अगर आप यहाँ पर ऑनलाइन फीस पेमेंट करना चाहते हैं तो उसके लिए आप देख सकते हैं कि आप कैसे अपनी जो फीस है वो पेमेंट करना चाहते हैं। जैसे कि एक चलान टाइप होता है ना कि आपने क्या कर दिया कि यहाँ से अप्लाई करने के बाद आपने एक चल, चलान जनरेट कर दिया है। चलान जनरेट करने के बाद क्या होगा कि आपको वो बैंक में जाकर वो जमा करवाना पड़ेगा उसके बाद, ठीक है। बट ये बात भी है कि चलान जनरेट करने के बाद आप कम से कम दो दिन का 48 आवर्स का आपको वेट करना पड़ेगा, तभी आप क्या कर पाएंगे, आप वहाँ पर फीस है जो भी बैंक में वो सबमिट करने के बाद ही आप जो रजिस्ट्रेशन का नेक्स्ट प्रोसेस है, जैसे कि आपका क्वालिफिकेशन के मार्क्स कितने हैं यहाँ पर, इन सभी चीज़ों के बारे में आप क्या कर सकते हैं और चलान भरने के बाद ही आप क्या कर सकते हैं उसको भर सकते हैं। अब इसके बाद आप क्या कर देंगे, यहाँ पर आप प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आ जाएगा पोस्ट अप्लाइड फॉर, ठीक है जी। तो यहाँ पर आपने क्या करनी है, अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पर भरनी है। तो आपको यहाँ पर एक पट्टी सी दिखाई दे रही होगी, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि आप किसी भी पोस्ट के लिए सिर्फ एक बार ही अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि आपने, मैंने क्वालिफिकेशन के बारे में मैं ऑलरेडी मैं बता ही चुका हूँ, तो आपके बारे में यहाँ पर मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा।
सो यहाँ पर आप देख सकते हैं पीजीटी, टीजीटी और पीआरटी। तो आपकी अगर एमए है, ठीक है, आपने अगर मास्टर्स की हुई है या फिर एमएससी की हुई है तो आप तीनों पोस्ट के लिए ही एलिजिबल हैं, ठीक है। बट आप यहाँ पर क्या है, आप सिर्फ एक पोस्ट के लिए ही अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर किसी भी पोस्ट के लिए दो बार अप्लाई कर देंगे तो आपकी जो दूसरी एप्लीकेशन है उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा और आपकी जो फीस होगी वो भी यहाँ पर क्या होगी, वो रिफंड नहीं की जाएगी। उसके बाद यहाँ पर आप सैलुएशन, सैलू, सैल्यूटेशन कि यहाँ पर आप क्या है, डॉक्टर, मिस्टर, मिसेज, मिस, जो भी आपका यहाँ पर है वो फिल करने के बाद आपका यहाँ पर कैंडिडेट का फुल नेम और यहाँ पर आप सन, डॉटर ऑफ, आप अपने फादर का नाम या फिर जो भी है आप डॉटर हैं, ठीक है, तो उस हिसाब से आप यहाँ पर भर देंगे। उसके बाद आपने यहाँ पर जेंडर भरना है, डेट ऑफ बर्थ और एज आपकी 1 अप्रैल 2021 तक, ठीक है जी, 2021 तक आपकी एज कितनी हो जाएगी और आपने ये फिल करनी है। उसके बाद यहाँ पर आपकी ईमेल आईडी और यहाँ पर बाद में आपने क्या करना है, कंफर्म ईमेल आईडी। इसके बाद आपने नेशनैलिटी इंडियन भर देंगे, एड्रेस जहाँ पर भी आपका एड्रेस है आपने वो भर देना है। उसके बाद आप पिन कोड भरने के बाद स्टेट प्रोविंस, यहाँ पर जैसे कि अभी मैं पंजाब में हूँ तो जैसे कि मैंने यहाँ पर पंजाब ऐसे ही फिल कर दूंगा और यहाँ पर कौन सी सिटी में हूँ मैं वो फिल करने के बाद आपका अगर कोई लैंडलाइन नंबर है तो आप वो भर सकते हैं, अगर अदरवाइज अगर वो भी नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर मोबाइल नंबर भरने के बाद आप क्या कर देंगे, प्रोसीड कर देंगे। ये सब फिल करने के बाद आपके सामने एक ऑप्शन आएगी कि आप ये बता देंगे कि आप एलिजिबल हैं या नहीं है, तो आपको यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन आगे भरनी पड़ेगी। सो मैंने यहाँ पर आप आगे भरा नहीं है बट मैं आपको वैसे बता देता हूँ कि आपको आगे क्या करना पड़ेगा। तो यहाँ पर यह बात कही जाएगी कि जो कैंडिडेट है वो एलिजिबल है एग्जाम के लिए और आपका जो एक 6 डिजिट का जो पासवर्ड होगा वो जनरेट हो जाएगा आपके स्क्रीन पर, या फिर आपके जो भी नंबर है आपका या फिर ईमेल आईडी है उस पर भी आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है और ईमेल आईडी है वो जनरेट कर दिया जाएगा। उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद आप पेमेंट करेंगे। सो पेमेंट के बाद ही आप जो बाकी के प्रोसेस है उसको यहाँ पर क्या कह सकते हैं कि प्रोसीड कर सकते हैं। उसके बाद आप पेमेंट कैसे करना चाहते हैं, ऑनलाइन पेमेंट मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। तो पेमेंट करने के बाद फिर जो जो आपके साथ वो इन्फॉर्मेशन मांगेगा आपसे वो आप फिल करते हुए यहाँ पर चलेंगे। सो इसके बाद आप क्या कर देंगे, लास्ट में फिर आपका इस तरह से जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो खत्म हो जाएगा। फिर भी अगर आपको कोई समस्या आएगी तो आप क्या कर सकते हैं, आप हमें कमेंट करके जरूर से पूछ सकते हैं कि हमें इस स्टेज में प्रॉब्लम आ रही है भरने में, वो हम कैसे फिल कर सकते हैं। तो आप हमें कमेंट करके जरूर पूछिएगा। अगर कोई अभी भी प्रॉब्लम हो तो आप वो भी हमें पूछ सकते हैं। इसी के साथ हम विदा लेते हैं। Thank you so much for watching. God bless you all.